असराम अलेकुम विवर्स आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी किया परफेक्ट जैली को किस तरह से त्यार कर सकते हैं क्योंकि अकसर लोगों को ये श्कायत होती है कि उनकी जैली जो है वह बहुत ही वाटरी त्यार होती है तो परफेक्ट जैली बनाने के लिए आप इस रेश्पी को जरूर ट्राइ कीजिए तो इसके लिए पैन में सबसे पहले एक कप पानी का शामिल करें तो जब पानी इस तरह से बॉयल होने लगे तो मैं इसमें स्ट्रॉबरी जैलो जो है वह एड़ कर दूँगी इसके बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करें इसे इतनी देर मिक्स करें कि जैलो पाउडर पानी में अच्छी तरह से डिजॉल्व हो जाए अब फ्लेम ओफ करें इसे फिर से मिक्स करें और इसमें हाफ कप खुब ठंडा पानी शामिल कर दें अब इसे अच्छे तरह से फिर से मिक्स कर लें इस तरह से आपकी जली बहुत ही परफेक्ट त्यार होगी अब आप इसे एक बाउल में निकाल लें दस मिन के लिए इसे रूम टेंपरेचर पर ठंडा होने दें और फिर इसे हाफ आउर के लिए रफ्रीजेट कर दें फिर से पैन में एक कप पानी डालें ग्रीन जली बनाने के लिए मैं इसमें एक बैक्ट बनाना जैलो का एड़ करूंगी फिर से हम इसे अच्छे तरह से मिक्स करेंगे फ्लेम को ओफ करें हाफ कप इसमें फ्रीजर का ठंडा पानी एड़ करें अच्छी तरह से मिक्सेने के बाद इसे भी आप एक बाउल में निकाल लें और हाफ हार के लिए इसको भी रेफ्रीजेट कर दें तो आदे गेंटे भी ही आपकी जैली जो है वो बड़ी एची सी सेट हो जाएगी तो यह देखिए कितनी परफ्रेक्ट जैली हमारी तियार हो चुकी है आप अपनी मर्जी की शेप काट सकते हैं मैं इसे एक अस्टट के साथ सार्व करूंगी तो मैं थोड़े से बड़े क्यूब्स काट रही हूँ आप इसे किसी भी डिजार्ट के साथ या इस तरह से भी एं